इस वीडियो में पित्त प्रकोप के कारण और पढ़ेंगे। एक्चुअल में हम जो भी पित्त प्रकोप के या दोषों के प्रकोप के कारण पढ़ते हैं या दोषों के क्षय वृद्धि के लक्षण पढ़ते हैं, ये इसका वजह ये है कि हम डायग्नोसिस करना चाहते हैं कि जब हम मतलब जो है केस हिस्ट्री बनाएँगे डायग्नोसिस में तो अगर ये लक्षण याद रहेंगे तो आपको डायग्नोसिस बनाने में मदद मिलेगी कि कौन सा दोष की वृद्धि है, कौन से दोष की क्षय क्षय है, इस नाते पढ़ते हैं। तो पित्त प्रकोप में उन्होंने बताया है, सस्नेह उष्णम, सस्नेहम उष्णम तीक्ष्णम च द्रवम अम्लम सरम कटु। मतलब ये बताया है कि ये जो है स्नेह और उष्ण, तीक्ष्ण और द्रव और अम्ल और सर और कटु द्रव्यों से जो है पित्त जो है बढ़ता है। तो ये इस पित्त के भौतिक गुण हैं। तो अगर आपको इतना लंबा श्लोक नहीं याद होता है तो आप इसको लिख सकते हैं कि जो है इन पदार्थों के सेवन से पित्त का प्रकोप बढ़ता है। दूसरा है क्रोध शोक भय भय आयास। क्रोध शोक भय आयास का मतलब होता है अधिक जो है क्रोध करने से, शोक करने से, भय करने से। आयास का मतलब होता है परिश्रम या थकावट। फिर उसके बाद बताया है उपवास विदग्ध मैथुन उपगमन। तो इसका मतलब होता है कि उपवास फास्टिंग करने से, विदग्ध पदार्थों के खाने से, मैथुन करने से, उपगमन माने भ्रमण करने से भी भी पित्त प्रकोप होता है। फिर बताया कटु अम्ल लवण तीक्ष्ण उष्ण लघु विदाही तिल तेल पिण्याक कुलत्थ सरसप अतसी। मतलब क्या हुआ? कटु अम्ल लवण तीक्ष्ण उष्ण लघु विदाही अन्न का सेवन, तिल तेल पिण्याक कुलत्थ सरसप तेल अलसी का तेल, अलसी तीसी जिसको बोलते हैं, इन सब चीज़ों से जो है जो है पित्त प्रकोपित होता है। फिर बताया हरित शाक गोधा मत्स्य अजा आविक मांस, अविक मांस। तो हरित हरित तक शाक माने हरित साग, हरा साग और गोधा, गोधा मत्स्य अजा आवी। तो गोधा के मांस से, मछली खाने से, अजा माने बकरी के मांस से, अवी माने भेड़ के मांस से भी जो है पित्त प्रकोपित होता है। दूसरा बताया दधि तक्र कुर्चि कुर्चिका मस्तु। तो दधि से भी पित्त प्रकोपित होता है, तक्र वो भी दधि का ही विकार है, कुर्चिका भी उसी में आता है दधि के विकार में, मस्तु भी ये सब जो है दही का पानी को मस्तु बोलते हैं।
सौवीरक सुरा विकार अम्ल फल कटवर प्रभृति भी पित्तम प्रकोपम अपद्यते। मतलब सौवीरक सुरा के विकार, सौवीरक सुरा के विकार, अम्ल पदार्थों का अधिक सेवन, अम्ल फल का अधिक सेवन, जैसे अनार उनार हुआ, अम्ल पदार्थों के अधिक सेवन से, खट्टे पदार्थों के अधिक सेवन से, कटवर माने कटहल के सेवन से, प्रभृति भी प्रभृति भी पित्तम प्रकोपम अपद्यते। इन इन सबसे जो है पित्त प्रकोपित होता है। हरित शाक, गोधा, मत्स्य, अजा, भेड़ मांस, दधि, तक्र, कुर्चिका, मस्तु, सौवीरक, सुरा के अनेक विकार, अम्ली फल, कटवर प्रभृति के सेवन से करने से पित्त प्रकोपित होता है। फिर बताया आचार्य ने, तद उष्ण उष्णैर उष्ण काले च मेघांते च विशेषतः मध्यान्ह मध्याह्ने च अर्धरात्रे च जीर्यत्य अन्ने च कुप्यति। मतलब क्या हुआ? उष्ण उष्ण वस्तुओं से उष्ण काल में मेघांते मेघांते माने शरद ऋतु की, शरद ऋतु, मेघांते से शरद ऋतु, च विशेषतः इस ऋतुओं में जो है पित्त प्रकोपित होता है। मध्यान्ह मध्यान्ह माने दिन के बीच में, दिन के बीच या रात्रि के बीच में मध्यान्ह में जो है पित्त प्रकोपित होता है। च अर्धरात्रि, वही बात हुई, जब मध्यान्ह मतलब दिन में माना जाता है मध्यान्ह, च अर्धरात्रि माने आधी रात को। च जीर्यत्यन्य, जीर्यत्यन्य माने जब जो भोजन का पाचन हो रहा हो, ड्यूरिंग फ़ेज़ ऑफ़ डाइजेशन जो है पित्त प्रकोपित होता है। फिर बताया पित्त प्रकोप के लक्षण। पित्तस्य दाह राग उष्म पाकिताः स्वेदः क्लेदः श्रुति कोथः सदनम मूर्छनम मदः। मतलब दाह, रक्तता, उष्णता, व्रण को पकना, स्वेद, क्लेद, स्राव, कोथ, अवसाद, मूर्छा, मद, ये पित्त प्रकोप के जब होता है तो लक्षण होते हैं। कटुक कटुक अम्लो रसो, कटुका अम्लो रसो मने मुख का स्वाद कटु या अम्ल हो जाना, ये पित्त प्रकोप के लक्षण साइन है। मतलब अगर आपको जानना हो तो अगर मुख का स्वाद जो है कटु या अम्ल हो तो इससे ये पता चलता है आपके अंदर पित्त का प्रकोप हुआ है। वर्ण पांडुर अरुण वर्जित है, माने पांडु और अरुण वर्ण के अतिरिक्त सारे वर्ण, वर्ण पांडुर पांडुर अरुण वर्जित है, माने शरीर का वर्ण पांडु और अरुण वर्ण के वर्ण के अतिरिक्त जो भी वर्ण हो जाए तो वो जो है अतिरिक्त अन्य वर्ण, वर्जित माने ये वर्ण न हो तो वो पित्त प्रकोप माना जाएगा। प्रकोपित पित्त, उसके बाद इसी तरह प्रकोपित पित्त के कारण शरीर में दाह, रक्तता, उष्णता, व्रण को पकना, स्वेद, क्लेद, स्राव को ये तो पहले ही बता दिया था। अवसाद, मूर्छा, मद, मुख का स्वाद, कटु, अम्ल हो जाना, शरीर का वर्ण, पांडु, अरुण वर्ण के अतिरिक्त अन्य वर्ण का हो जाना इत्यादि लक्षण उत्पन्न होते हैं। कफ प्रकोप के लक्षण में अगर आपको लिखना है तो पहले भौतिक गुण से लिख लीजिए। गुरु शीत मृदु स्निग्धम मधुर स्थिर पिछला। गुरु शीत मृदु स्निग्ध मधुर स्थिर पिछला। माने गुरु और चीज़ों को अधिक खाने से, शीतल वस्तु का अधिक प्रयोग करने से, मृदु स्निग्ध मधुर वस्तुओं का अधिक प्रयोग करने के, स्थिर और पिच्छिल वस्तुओं का अधिक प्रयोग करने से जो है कफ का प्रकोप होता है। फिर उसने बताया है कफ प्रकोप में दिवा स्वप्न अव्यायाम, अलस्य मधुर मधुर अम्ल लवण शीत स्निग्ध गुरु पिच्छिल अभिसंधि हायनक थवक। मतलब क्या होता है? दिवा स्वप्न माने दिन में सोने से, अव्यायाम माने व्यायाम नहीं करने से, आलस्य माने आलस्य करने से, मधुर मधुर अम्ल लवण पदार्थों के अधिक सेवन से, शीत स्निग्ध गुड़ और पिच्छिल, शीत स्निग्ध गुड़ पिच्छिल पदार्थों के अधिक सेवन से, अभिसंधि पदार्थों के अधिक सेवन से, हायनक थवक, ये सब के अधिक थवक का यहाँ अर्थ जौ से है। नैषेध इतकट मांस महामास गोधूम तिल पिष्ट विकृत दधि दुग्ध कृसरा पायस इक्षु विकार आनुप औदक मांस वसा। मतलब क्या हुआ कि मांस इतकट नय नैषेध इतकट मांस महामास गोधूम तिल पिष्ट विकार। गोधूम का मतलब होता है गेहूँ। तिल पिष्ट विकार, पिष्ट के विकार, दधि दुग्ध कृसरा पायस, ये सब के सेवन से पित्त प्रकोपित होता है। इच्छु विकार, इच्छु से बने विकार, इच्छु से बने बने पदार्थ। आनुप औदक मांस वसा, आनुप मने और औदक मांस मसा, आनुप और औदक प्राणियों के मांस और वसा। फिर आचार्य ने बताया विष मृणाल कसेरुक श्रृंगाटक मधुर वल्ली फल समसन अध्यसन प्रभृति भी श्लेष्मा प्रकोपम अपद्यते। विष मृणाल कसेरुक श्रृंगाटक मधुर फल बल्ली फल समसन अध्यसन प्रभृति भी प्रभृति भी इन सब पदार्थों से सेवन करने से श्लेष्मा प्रकोपित होता है। च शीत उसके बाद फिर बताया आचार्य ने, स शीते शीतकाले च बसंते च विशेषतः, विशेष पूर्वाह्ने च प्रदोषे च भुक्त मात्रे प्रकुप्यति। सुश्रुत ने बोला है मतलब वह कफ शीत द्रव्यों से शीत काल में विशेषकर बसंत ऋतु में, बसंते च विशेष विशेष दिन के पूर्व भाग में, पूर्वाहन में, पूर्वाह्ने और प्रदोष के समय माने सूर्य डूबने के बाद और भोजन करते समय, भुक्त मात्रे माने भोजन करते समय प्रकोपित होता है। तो स शीते शीतकाले च बसंते च विशेष पूर्वाह्ने च प्रदोषे च भुक्त मात्रे प्रकुप्यति। अब कफ प्रकोप के लक्षण। श्लेष्मण स्नेह काठिन्य कंडू शीतत्व गौरवमः। प्रकोपित कफ के कारण शरीर में स्निग्धता, कठोरता, कंडू, शीतता, अंगों में भारीपन। फिर बताया बंधोपलेप अस्तमित्य शोफ अपकत्य अतिनिद्रता। स्रोतों का मुख बंद, मुख में उपलेप, शरीर का आर्द्र प्रतीत होना, शोथ, अग्निमांद, अतिनिद्रा। फिर बताया वर्ण श्वेतो रसो स्वादु लवणो चिरकारिता। वर्ण का श्वेत होना, मुख का स्वाद मधुर होना, लवण रस मधुर या लवण रस जैसा होना, शरीर में आलस्य का होना, ये सभी कार्यों या सभी कार्यों का देर से होना आदि लक्षण का प्रकोप के होने पर होते हैं। फिर दोष क्षय के सामान्य कारण में बताया, व्यायामो अनशनम व्यायामो अनशनम, फास्टिंग। फिर बताया जिसको व्यायाम करने से और अनशन करने से, अनशन माने फास्टिंग करने से और व्यायाम माने अत्यधिक एक्सरसाइज करने से। फिर बताया चिंता रुच, चिंता करने से, रुच पदार्थों के सेवन करने से। अल्प प्रमितासनमः, अल्प माने कम और जो है ड्राई लिटिल फ़ूड इनटेक, प्रमित मने नपातुला, प्रमिता शनम मतलब नपातुला भोजन लेने से, अल्प और नपातुला भोजन लेने से। वात आतपौ माने excessive use of air and heat, वात मने एयर और आतप मने हीट। भयम शोको रुक्षापान, भयम शोको रुक्षापान, भय करने से, शोक करने से और रुक्ष पान करने से। ड्राई फ़ूड ड्रिंक मतलब ड्राई फ़ूड, जो फ़ूड जो है ड्राई हो उनका ड्रिंक करने से, रुक्ष पान, रुक्ष पदार्थों का पान करने से। प्रजागरह माने रात्रि जागरण, रात्रि जागरण करने से भी जो है दोष क्षय होता है। कालो माने ओल्ड एज में, जेरियाट्रिक एज में भी जो है दोष क्षय होता है। भूतोपघातश्च माने भूत का मतलब जो है यहाँ जर्म से लिया गया है या बैक्टीरिया जो अति सूक्ष्म हो उनके उपघात से, इन्फेक्शन ऑफ़ जर्म्स। ज्ञातव्या क्षय हेतु, ये सबसे क्षय का ज्ञान होता है कि मतलब इन सबसे क्षय का, ये सब क्षय के हेतु होते हैं, ठीक है। एक और चीज बताई गई है, कफ शोणित शुक्राणाम मलानाम च अतिवर्तनम मह, मलानाम च अतिवर्तनमः माने excessive expulsion of cough, blood और सीमेन, इससे भी दोष क्षय होता है। कफ शोणित शुक्राणाम मलानाम च अतिवर्तनमः माने excessive expulsion of cough and blood and semen से भी दोष क्षय होता है। अब दोष प्रकोप के लक्षण बताए हैं। अतो निमित्तम ही शिथिली भवन्ति मांसानी, माने लूजनेस ऑफ़ मसल्स, मतलब शिथिल हो जाएगा, मसल्स जो है लूज हो जाएँगी। विमुच्यन्ते संध्य, विमुच्यन्ते संध्य मतलब सबलक्सेशन ऑफ़ ज्वाइंट, मतलब ऐसे लगेगा संधियाँ जो हैं अलग हो रही हैं। विद्यहते रक्तम माने ब्लड में दाह होगा, बर्निंग सेंसेशन इन ब्लड। विषयंदत च अल्पम मेदः मतलब reduce of quantity and increase fluidity of fat, माने reduce of quantity and increase fluidity of fat, fat का जो है जब फैट जो है फ्लू उसका जो है सर गुण बढ़ जाएगा, विषयंद हो जाएगा। विषयंद च अल्प मेद, च अल्पम मेद। न संधीयते अस्थिषु मज्जा, हड्डियों में मज्जा नहीं जम पाती। न संधीयते अस्थिषु मज्जा। शुक्रम न प्रवर्तते, शुक्र की उत्पत्ति न होना। क्षयम उपैत उपैत्य ओजः, क्षयम उपैत्य उपैत्य ओजः, ओज का क्षय हो जाता है। स एवं भूतो ग्लायति, स एवं भूतो ग्लायति माने व्यक्ति ग्लानि का अनुभव करना। शीदति माने सारा शरीर शिथिल हो जाना। निद्रा तंद्रा अलस्य समन्वितो निरुत्साह साह श्वसति माने निद्रा तंद्रा आलस्य से युक्त होकर उत्साह शून्य हो जाना और श्वसति मतलब श्वास की गति का बढ़ जाना, अति हो जाना। असमर्थ चेष्टा नाम, शारीरिक मानसिक चेष्टाओं को करने में असमर्थ हो जाना। नष्ट स्मृत बुद्धि च छायो रोगाणाम अधिष्ठान भूतो न सर्व सर्वम आयुर वापनो इति। इस उस व्यक्ति की स्मरण शक्ति, बुद्धि, कांति का नष्ट हो जाना, इस प्रकार वह रोगी रोग का आश्रय हो जाने से पूर्ण आयु का उपयोग नहीं कर पाता है। मतलब नष्ट स्मृत, स्मृति का नाश हो जाना, बुद्धि का नाश हो जाना, च छायो, च माने च और, च माने और, छायो माने कांति का भी नाश हो जाना, रोगाणाम अधिष्ठान भूतो, रोगाणाम अधिष्ठान भूतो न सर्वम आयुर वापनो इति, और वो जो है सभी पूर्ण आयु का उपभोग नहीं कर पाता है। ये दोष, ये जो है दोष प्रकोप के लक्षण हैं।